पंजाब विधानसभा का बजट सत्र एक से दस मार्च तक शुरू होने जा रहा है वहीं मेंट्रिमेंटल की बैठक में बजट सत्र बुलाने को लेकर के मंसूरी दे दी गई है कैबिनेट की बैठक में बजट की तारिक का एलान भी हो गया है आठ मार्च को पंजाब का बजट विधानसभा में पेश किया जाएगा पंजाब कैबिनेट ने इसके अलावा भटिंडा में मोडमंडी बंविस्फोट में मारे गए चार नाबालिक में से प्रत्येक के परिवार के परिजवनों को सरकारी नौकरी भी देने का फैसला किया है वहीं आपको बता दे कि 31 जन्वरी 2017 को भटिंडा के मोडमंडी में चुनावी सभा के दौरान हुए बंवाके में चार की जान चली गई थी कैबिनेट ने इनके परिजवनों को सरकारी नौकरी देने के लिए नेमों में विशेश प्राबधानों को मन्जूरी दी है वहीं कैबिनेट ने राज के गाउं के लिए मिशन लाल लकीर को मन्जूरी दी गई है जिसके तहत लाल लकीर के तहत आने वाली संपत्यू का भी रिकॉर्ड तयार किया जाएगा